हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने वीवो T2X Android वाइल फोन में आप 24 आर फॉर्मैट सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये 24 आर फॉर्मैट सेटिंग जो ना इनेबल होने के बाद ही सेटिंग कैसे का करती है आज के इस वीडियो में मापको डीटेल में जनकारी देने वाला हूं तो चलिए हैं आप यह वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज में आपको नीचे ये ऑ जो option दे रहा है ना use local default इसके सामने अले बटन को tap करके इसे off करना है तो अब आप 24 hour format के सामने अले बटन को on कर पाएंगे ठीक है इसे on करने से पहले मैं आपको कुछ बाते यहां पर बता देता हूं ठीक है फिर मैं इसको on करके दिखाऊंगा देखे हमारे mobile phone की गड़ी में जो time हो रहा है अभी 7 बचके 31 मिनट हो रहे है यह मेरा साम का समय हो रहा है इवनिंग का साम के 7 बचके 31 मिनट हो रहे है मेरे phone की गड़ी में आप देखे मैं इस 24 hour format setting को on करता हूं इस बटन को मैं on कर लेता हूं तो यह blue color में बटन on हो जागा है यह आपकी setting enable हो जाएगी आ time के ऐसे दिखाई दे रहा है 19 बचके 31 मिनट ठीक है यह ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारा जो एक दिन रात में जो time होता ना एक दिन का जो time होता हो पूरे 24 घंटे का होता है ठीक है तो होता है क्या है रात के 12 बज़े के बाद से आपको 1,2,3,4,5,6 ऐसे करके time दिखाई देता है रात के 12 बज़े के बाद से और दुपैर के जैसे ही आपके 12 बज़े तक 12 लिखा हुआ दिखाई देगा जैसे ही आपका 12 बज़े के बाद आपका 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 23, 24 रात के 12 बज़े के बाद से फिर रात के 12 बज़े तक आपका 24 घंटे का time हो जाता है तो इस 14 15 16 17 18 19 20 ऐसे गर के टाइम दिखाई देता है मारको ठीक है तो इस सैटिंग जो ना इनेबल करने के वज़े से ऐसा होता है ठीक है